नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel saral gharelu nuskhe में। दोस्तों, गर्मियों का मौसम शुरू होते ही पेट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स होने लगती हैं, जैसे कि पेट में दर्द, पेट में ऐंठन, भूख ना लगना, हमेशा पेट भारी भारी सा लगना, पेट में गुड़गुड़ाहट रहती है और पेट भी साफ नहीं हो पाता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा ही आसान सा घरेलू नुस्खा बताऊंगा जो बिल्कुल आसानी से आपके घर के ही कुछ एक सामान को यूज़ करके तैयार हो जाएगा और आपको इन सारी पेट से रिलेटेड प्रॉब्लम से बहुत ही जल्दी छुटकारा दिलाएगा। तो आइए दोस्तों, बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इस घरेलू नुस्खे को। लेकिन दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे इस यूट्यूब चैनल saral gharelu nuskhe को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा। तो आइए दोस्तों, बिना किसी देरी के इस नुस्खे को जानते हैं। दोस्तों, यहाँ पे जो मैंने सबसे पहली चीज़ ले रखी है वो है अदरक का रस। जी हाँ दोस्तों, आपको लगभग दो इंच बड़े अदरक के टुकड़े को अच्छे से छील करके उसे कद्दूकस या फिर ग्रेट करके इसका रस कुछ इस तरीके से निकाल लेना है। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको लेना होगा एक गिलास हल्का सा ठंडा पानी। इस तरह से दोस्तों देखिए, आपको एक गिलास ठंडा पानी ले लेना है। यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात यह है कि आपको गुनगुने पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको ठंडा पानी लेना है जो ठीक ठाक ठंडा रहे, बहुत ज़्यादा ठंडे पानी का भी यूज़ आपको नहीं करना है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे हमारा गोल है कि हम अपने पेट को भी साफ रखना चाहते हैं। और अगर आपको अपना पेट साफ रखना है तो ध्यान रखिएगा कि ज़्यादा ठंडे पानी का सेवन आपको नहीं करना चाहिए। दोस्तों यहाँ पे जो मैंने अदरक का रस है उसे एक चम्मच यहाँ पे इस पानी के अंदर डाल लेना है। इस तरीके से आपको एक चम्मच अदरक का रस इस पानी के अंदर डाल लेना है। अब दोस्तों आपको दूसरी जो चीज़ इसमें प्रयोग करनी है वो है बहुत ही स्पेशल सी चीज़ है, वो है दोस्तों हाजमोला। जी हाँ दोस्तों, आपको यहाँ पे हाजमोला का यूज़ करना है। मैं चाहता तो दोस्तों आपको यहाँ पे नौसादर मिलाने के लिए बोल सकता था, क्योंकि नौसादर आसानी से नहीं मिल पाता है और अगर आप उसका ज़्यादा प्रयोग कर लेंगे तो वो आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे हाजमोला में मिक्स होता है इसके इंग्रेडिएंट्स में। देखिए थोड़ा सा इसमें नौसादर मिक्स रहता है, ऊपर से इसमें काली मिर्च वगैरह भी रहती है जो आपके पेट के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल रहने वाली है। तो यहाँ पे मैं दो से तीन हाजमोले की गोलियों को अच्छी तरीके से बारीक पीस लूँगा, उसके बाद ही इसका प्रयोग हम यहाँ पे करेंगे। तो दोस्तों आपको यहाँ पे सबसे पहले क्या करना होगा, आपको दो से तीन हाजमोले की गोली को, या फिर आप चार भी ले सकते हैं, जैसे आपको ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है तो आप चार गोली का भी प्रयोग कर सकते हैं। यहाँ पे दो से तीन या चार हाजमोले की गोली को आपको बारीक पीस लेना है, उसके बाद इसका प्रयोग करना है। तो मैं इसे सबसे पहले बारीक पीस लेता हूँ, फिर उसके बाद आपको बताता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, मैंने चार हाजमोले की गोलियों को बारीक बिल्कुल पीस लिया है। अब मैं इसका प्रयोग करूंगा इसके अंदर, यानी कि इस पानी में मैं इसको हाजमोले की चारों गोलियों को इस तरीके से पीस करके मिला लूँगा। और फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक और चीज़ का आपको प्रयोग करना है। इसका सबसे पहले मैं अच्छे तरीके से मिक्स कर लेता हूँ। यहाँ पे मुझे एक और चीज़ का प्रयोग करना है और वो है दोस्तों सौंफ। सौंफ दोस्तों हमारे पेट के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, भूख को बढ़ाता है, हमारे पेट को ठंडा भी रखता है। यहाँ तक कि दोस्तों अगर आपको घबराहट हो रही है, पेट में गुड़गुड़ाहट हो रही है, पेट में भारीपन है, इसके लिए भी सौंफ का प्रयोग बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो दोस्तों यहाँ पे हम सबसे पहले दो से तीन चम्मच सौंफ को बारीक बिल्कुल मिक्सी में पीस लेंगे, उसके बाद इसका प्रयोग करेंगे। तो मैं इसे पीस लेता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ आगे का नुस्खा कैसे यूज़ करना है इसे। यहाँ पे देखिए दो चम्मच सौंफ को मैंने बहुत ही बारीक पीस लिया है और इस पानी में मैं पूरा का पूरा ये दो चम्मच पिसा हुआ सौंफ मिला दूंगा। तो यहाँ पे मैं इस तरीके से इसे पूरा का पूरा इसमें मिक्स कर देता हूँ। दोस्तों अब ये नुस्खा पूरी तरीके से तैयार हो चुका है। हम क्या करेंगे, इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों इसे अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद अब ये नुस्खा पूरी तरीके से तैयार हो चुका है। जब भी कभी आपको पेट में भारीपन लगे, भूख ना लगे, पेट साफ ना हो या फिर पेट में दर्द जैसी समस्या बनी रहे तो आप इस नुस्खे को इस तरीके से दोस्तों तैयार कर लीजिए। इसमें आप चाहें तो नींबू का रस भी मिला सकते हैं, लेकिन मैं वो ऑप्शनल रखूंगा क्योंकि कुछ लोगों को नींबू के रस से थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है, तो इस वजह से मैं उसे ऑप्शनल रखूंगा। आप चाहें तो इसके अंदर थोड़ा सा काला नमक भी मिला सकते हैं, वो आपके लिए और भी बेनिफिशियल रहने वाला है। अगर आपके पास काला नमक ना हो तो आप इसमें सेंधा नमक का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे इन चीज़ों को ऑप्शनल इसलिए रखा है क्योंकि ये अपने आप में ही इतना ज़्यादा कूलिंग एजेंट की तरह आपके पेट के लिए काम करेगा, पेट को बिल्कुल ठंडा कर देगा, पेट में बनने वाली गैस, अपच, खट्टी डकार, ये सारी समस्या को भी दूर करेगा। यही नहीं दोस्तों, अगर आपको इन गर्मियों के मौसम में भूख ना लगने की समस्या हो रही है तो वो भी इस नुस्खे के प्रयोग से दूर हो जाएगी। इस नुस्खे का प्रयोग मैं डायरेक्ट ऐसे ही बिल्कुल थोड़े से पानी के साथ कर सकता था, क्योंकि गर्मियों में पानी की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है शरीर में, हम पानी कम पी पाते हैं, कुछ लोगों की आदत भी होती है पानी कम पी पाते हैं, तो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। याद रखिएगा, आप इसे थोड़ा ठंडा पानी लीजिएगा, इसमें जो जो मात्रा मैंने जैसी जैसी बताई है बिल्कुल वैसे ही इसका प्रयोग करिएगा। इसके साथ ही एक चीज़ का आप बहुत ज़्यादा ध्यान रखिएगा कि आप इस नुस्खे को दिन में सिर्फ दो बार ही प्रयोग कर सकते हैं। चाहे तो आप सुबह के टाइम में खाली पेट इसका प्रयोग कर सकते हैं, तब आपको हाजमोला थोड़ा सा कम रखना है। हाजमोला आप अगर अवॉइड करेंगे सुबह के टाइम पे तो भी बेनिफिशियल रहेगा। आप सिर्फ अदरक के रस और सौंफ के चूरन का प्रयोग कर सकते हैं, या हो सके तो थोड़ी सी काली मिर्च डाल सकते हैं। आधे घंटे के बाद आपका पेट फ्रेश हो जाएगा इस नुस्खे के प्रयोग करने के बाद। तो दोस्तों आज की ये वीडियो आपको कैसे लगी, ये जानकारी आपको कैसी लगी, हमें कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी और बहुत ही बेहतरीन से घरेलू नुस्खे के साथ, बहुत ही कारगर घरेलू नुस्खे के साथ। तब तक आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।